हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। कुछ plants हैं मेरे, तो सबके नाम शेयर करूँगी कि कौन-कौन से plants हैं, इंडोर हैं, outdoor हैं, Flowering plant हैं या नॉन Flowering plants हैं। तो यही आज का हमारा प्लांट वीडियो टॉपिक है फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को मेरे प्लांट वीडियोस अच्छे लगते हैं तो please like share and subscribe ज़रूर करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो। तो पहला जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये कैना लिली का प्लांट है और इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं। ये जो प्लांट है ये है एक Flowering plant. इसमें बहुत खूबसूरत तरह के फ्लावर्स आते हैं और कलर्स जो होते हैं फ्लावर्स के, कुछ के रेड होते हैं, येलो, वाइट, इस तरह के कलर्स आते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत एक Flowering plant है। अगर आप लोगों ने नहीं लिया है तो ज़रूर ख़रीदें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है। और इस प्लांट को अगर लेकर आते हैं फ्रेंड्स, तो आप लोगों के पास अगर कोई बड़ा स्पेस है, जैसे लॉन एरिया है, गार्डन एरिया आपका बहुत बड़ा है, तो ग्राउंड में इस प्लांट को लगाएँ, क्योंकि ये जो plants हैं बहुत जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई होते हैं, बहुत जल्दी ग्रोथ होती है इन पौधों की और फ्लावरिंग बहुत सारी होती है। एक एक बार में प्लांट के हिसाब से अगर दो प्लांट लगे हैं तो छः, आठ, दस इस तरह के फ्लावर्स आते हैं एक एक बार में। तो गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, बहुत सुंदर Flowering plant है। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये outdoor plant है ख़ास तौर से, क्योंकि इस प्लांट को अगर धूप मिलेगी तभी इसमें फ्लावरिंग होगी। तो धूप की रिक्वायरमेंट जो है इस प्लांट की कम से कम तीन से चार घंटे की है, लेकिन ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा कड़ी धूप से इस पौधे को बचाएं, वरना इसकी जो पत्तियां हैं फ्रेंड्स वो जलने लगेंगी। तो ये था कैना लिली। और इस प्लांट को कोशिश करें कि हल्की मिट्टी में लगाएं, क्योंकि अगर सिर्फ मिट्टी में आप लगाते हैं तो उस समय भी आपको पानी का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। एक बार पानी देने के बाद जब इसकी मिट्टी पूरी तरह से सूखने लगे तभी इसमें पानी दीजिएगा, वरना बहुत ज़्यादा पानी देने की वजह से इसकी जड़ें बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। हालांकि इसकी जड़ें बहुत मोटी-मोटी होती हैं, लेकिन फंगस बहुत ही बुरे तरीके से इसको अगर ज़्यादा देर मिट्टी में मॉइस्चर बना रहता है, गीलापन रहता है, तो उसकी वजह से बहुत जल्दी ख़राब कर देते हैं। इसलिए इन बातों का ध्यान रखें। तो ये था कैना लिली। और ये इस तरह से मल्टीप्लाई होते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए छोटे-छोटे बेबी पप्स, ये मदर प्लांट है। ये वाला जो प्लांट है फ्रेंड्स जो बड़ा है, ये मदर प्लांट है और ये बेबी प्लांट है। इसमें और भी छोटे-छोटे पप्स निकल आ रहे हैं। ये देखिए, मैं कोशिश करती हूँ आप लोगों को दिखाने का। तो ये आप लोगों को छोटा सा जो ग्रीन कलर का दिख रहा है, ये भी छोटा बेबी पप निकल रहा है। इसी तरह के ये आसपास में ढेरों पौधे निकाल लेते हैं। तो इस तरह से आप बहुत सारे plants एक से बहुत सारे तैयार कर सकते हैं।
ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, इसको ग्राउंड में ही लगाएँ, मैं बार बार कह रही हूँ, क्योंकि बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। मेरे पास <clears throat> ग्राउंड की जो स्पेस है वो नहीं है, इसीलिए मैंने इसको गमले में लगाया है, वरना मैं भी ग्राउंड में ही लगाती इसको। दूसरा जो प्लांट है, ये बहुत ही खूबसूरत ornamental plant है और इसमें फूल नहीं आते हैं। ये है friends Boston fern. Hanging basket में लगाने के लिए बहुत खूबसूरत होते हैं ये, बहुत खूबसूरत लगेंगे अगर इसको हैंगिंग बास्केट में आप लगा कर रखें। इसकी पत्तियां बहुत ही खूबसूरती से निकलती है और इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। गर्मियों में ये जो प्लांट है बहुत ज़्यादा पत्तियां निकालता है और अभी तक निकाल रहा है फ्रेंड्स, विंटर स्टार्ट तक इसकी पत्तियां निकलती रहती है। और सर्दियों में ये अपनी ग्रोथ ग्रोथ बहुत स्लो कर देता है या फिर बंद ही कर देता है, क्योंकि ये डोर्मेंट पीरियड में होता है उस वक्त, तो उस वक्त ये अपनी ग्रोथ रोक देता है। तो उस समय इन पौधों में खाद ना दिया करें। जो भी खाद आप लोगों को देना हो इस पौधे में फ्रेंड्स, फरवरी के महीने में एक बार अच्छे से दे दें तो ये प्लांट बहुत अच्छी तरह से ग्रो होना शुरू हो जाते हैं। नई पत्तियां फरवरी के महीने से आना स्टार्ट हो जाती हैं इस पौधे में। इस पौधे की जड़ों में छोटे-छोटे मूंगफली की तरह छोटे-छोटे राइजोम्स होते हैं। तो अगर आप बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो इसकी जो मूंगफली जैसे जो बल्ब्स होते हैं वो बहुत जल्दी ख़राब होने लगेंगे, गलने लगेंगे। इसीलिए इसमें पानी बैलेंस पे में दें। लेकिन हाँ, ये एक मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो इसमें पानी का स्प्रे दिन में दो से तीन बार कर दिया करें तो इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी रहेगी और इसमें ग्रीनरी भी बनी रहती है। और इसके लिए फ्रेंड्स, इसकी इस प्लांट को लश ग्रीन बनाए रखने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप विंटर्स में भी ये काम कर सकते हैं। एक लीटर पानी में एक चम्मच एन पी के डालकर महीने में एक बार पूरे प्लांट पे स्प्रे कर दें, पत्तियों पे ख़ास तौर से, और बाकी बचा पानी इसके जड़ों में डाल दें। तो इस और साथ में हो अगर आप लोगों के पास तो एप्सम सॉल्ट एक छोटा चम्मच मिक्स कर दें उसी के साथ, और फिर आप इस पे स्प्रे कर दें। एप्सम सॉल्ट इस प्लांट को बहुत पसंद है, तो महीने में आप एक बार ऐसा कर सकते हैं। तो इससे लश ग्रीन भी बना रहेगा, ग्रोथ भी प्लांट की बहुत अच्छी होती रहेगी। और इस प्लांट को अगर रखा अपने घर में तो ऐसी जगह में रखें जहाँ बहुत ही अच्छी रोशनी मिले, इसको ब्राइट लाइट मिले, और साथ में अगर सुबह की एक आध घंटे की धूप हल्की सी मिल जाती है तो ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से अपनी ग्रोथ करते हैं। तो ये था बॉस्टन फर्न। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये है रजनीगंधा का प्लांट, और ये बहुत ही खूबसूरत Flowering plants होते हैं। कम्प्लीटली outdoor plant हैं, जितनी ज़्यादा धूप मिलती है उतनी ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। अब बात करूँ इसकी फ्लावरिंग की तो इसमें फ्लावर्स जो आते हैं, फूल जो आते हैं वो सफ़ेद रंग के आते हैं, लंबे से फूल होते हैं। ख़ास तौर से इन फूलों का जो यूज़ किया जाता है वो शादी ब्याह में देखेंगे आप फ्रेंड्स की वाइट वाइट लंबे लंबे फूल होते हैं जो कि बहुत ही खुशबू वाले होते हैं। तो बहुत खूबसूरत Flowering plant है, अगर आप लोगों ने नहीं लिया है तो ज़रूर ख़रीदें, ये बहुत ही खूबसूरत Flowering plants होते हैं।
और इसकी जड़ों में छोटे छोटे बल्ब्स होते हैं तो इसको आप उस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। एक प्लांट से देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने बहुत छोटा सा प्लांट लगाया था। दो तीन ही प्लांट थे छोटे छोटे और अभी पूरा गमला भर गया है कुछ ही महीनों में। एक आध ही महीने हुए इसको लगाए हुए और भर गया पूरा गमला। तो इसमें ट्यूबर्स होते हैं जड़ों में जो कि बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, एक ही पौधे से बढ़ जाते हैं बहुत जल्दी जल्दी। तो इसीलिए पानी का ध्यान रखें, एक बार पानी देने के बाद मिट्टी सूखने लगती है तभी दिया करें और इस प्लांट को कम्प्लीटली धूप में ही रखें, क्योंकि कोई भी Flowering plant है तो उसको धूप में ही रखना चाहिए। अगर धूप plants को नहीं मिलते हैं Flowering plants को अच्छे से, तो वो अगर फूल दे रहा है तो बहुत कम फूल देगा या फिर बिल्कुल ही फूल देना कुछ दिनों में बंद कर देता है। तो इसीलिए हमेशा Flowering plants को कोशिश करें धूप में ज़रूर रखें। जितनी ज़्यादा धूप मिलती है उतनी ही अच्छी फ्लावरिंग होती है Flowering plants में, और कीड़े मकोड़े भी बहुत कम लगते हैं। तो ये था रजनीगंधा का प्लांट। इसके अलावा जो प्लांट है फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत है, घर घर में आप लोगों को देखने को मिलेगा, बहुत ही common house plant है। ये है मैरीगोल्ड का प्लांट, जिसे गेंदे का पौधा भी कहते हैं। और मैंने जो पौधा ख़रीदा है फ्रेंड्स, इसमें ढेरों कलर के, सात आठ कलर के एक ही गमले में जो फूल वाले पौधे लगे हैं, तो बहुत खूबसूरत लग रहा है ये पौधा। कल ही मैंने वीडियो शेयर किया है, उसमें प्राइस भी शेयर की है, कुछ और भी पौधे ख़रीदे हैं उसके भी प्राइस मैंने शेयर किए हैं साथ में। तो अगर आप लोगों को देखना हो फ्रेंड्स, नहीं देखा हो अभी तक तो ज़रूर देखें और लाइक भी करें वीडियो को अगर अच्छा लगे आप लोगों को तो। चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें फ्रेंड्स। तो ये था मैरीगोल्ड का प्लांट, कम्प्लीटली outdoor plant है और जितनी ज़्यादा धूप मिलेगी, जैसा कि मैंने अभी ही बताया फ्रेंड्स कि Flowering plants को ख़ास तौर से ज़्यादा धूप की ज़रूरत होती है, वरना फूल आ रहे हैं तो कम आएंगे या तो फिर बिल्कुल ही आना बंद हो जाएंगे। इसलिए धूप की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है इन पौधों को। और पानी का ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें तो इसकी ग्रोथ अच्छी होती रहेगी। ये अगर पौधे आप घर में लगा कर रखते हैं तो इसकी ख़ास बात है ये कि फ्रेंड्स, अगर सांप, अगर आपके घर के आसपास या घर के अंदर सांप आपको देखने को मिलते हैं तो इस पौधे को ज़रूर लगाएं, गेंदे के पौधे को। इसकी खुशबू से सांप दूर भागते हैं, बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है सांपों को इसकी खुशबू, तो इस पौधे को ज़रूर लगा कर रखें सांप को दूर भगाने के लिए। ये बहुत ही एक मेडिसिनल प्लांट है, बहुत तरह की दवाइयाँ बनाई जाती है हम लोगों की हेल्थ की, जो बीमारियाँ होती है हेल्थ से रिलेटेड, उन सबको ठीक करने के लिए। तो बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद प्लांट है, बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं बीस से तीस रुपए में, तो ज़रूर ख़रीदें ये पौधा फ्रेंड्स। Winter Flowering plant है, सर्दियों में ज़्यादा इसकी जो फ्लावरिंग होती है वो ज़्यादा होती है, तो अभी बहुत अच्छा टाइम है, नहीं लिया हो तो ज़रूर ख़रीदें।
और ये कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं गेंदे के पौधे को। इसके अलावा जो प्लांट है, ये है फ्रेंड्स dracaena का प्लांट, इसे महात्मा dracaena कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत ornamental plant है, इसमें फूल नहीं आते हैं। ये indoor plant है। सुबह की हल्की धूप ज़रूर चाहिए होती है इन पौधों को। indoor plants का मतलब ये नहीं होता है फ्रेंड्स कि बिल्कुल भी धूप की ज़रूरत नहीं होती है। कोई भी ऐसा प्लांट नहीं है धरती पे जिसको धूप की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। हाँ, बहुत कम मात्रा में होती है लेकिन होती ज़रूर है। इसीलिए अगर indoor plants घर में लगा रखे हों तो उनको धूप भी ज़रूर दिखाया करें ताकि उनकी ग्रोथ अच्छे से हो सके और कीड़े मकोड़े जो हैं वो कम लगें पौधों में। तो indoor plants को सुबह की हल्की धूप ज़रूर दिखानी चाहिए ताकि उसकी ग्रोथ अच्छी होती रहे। जितनी अच्छी धूप मिलती है उनको सुबह की हल्की, उतनी ही अच्छी ग्रोथ होगी उन plants की। तो ये था dracaena महात्मा। इसे कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और अगर ये प्लांट बिल्कुल लेगी सा हो रहा है, ऐसे ये बिल्कुल मान लीजिए कि ये लंबा इसी तरह से इसकी डंडी निकलती जा रही है, काफ़ी ऊंची हो गई है, तो इसकी कटिंग कर दिया करें तो अपने आप ये प्लांट घना होता चला जाता है। और उस कटिंग को फेंके नहीं, उसी गमले में मिट्टी में लगा दें तो उससे एक और प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। तो ये था महात्मा dracaena. बहुत ही खूबसूरत ornamental plants होते हैं, इसमें फूल नहीं आते हैं और indoor plants होते हैं। इसके बाद जो प्लांट है ये है फ्रेंड्स स्पाइडर प्लांट, जिसे क्लोरोफाइटम कोमोसम भी कहते हैं। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। ये एक indoor plant होता है, इसे ब्राइट लाइट की ज़रूरत होती है और पानी की मिस्टिंग करते रहें, बहुत ज़्यादा पानी ना दें क्योंकि इसमें के इसकी जड़ों में भी छोटे-छोटे बल्ब्स होते हैं। बहुत ज़्यादा पानी देने से इसकी जो बल्ब्स होते हैं वो ख़राब हो जाएंगे। और इसे हैंगिंग बास्केट में लगा कर रखें तो बहुत सुंदर लगता है। ये एक स्पाइडर प्लांट और ये फ्रेंड्स ये जो प्लांट है बॉस्टन फर्न, इन पौधों को हैंगिंग बास्केट में लगाने से बहुत खूबसूरत लगते हैं। स्पेस भी कम लेता है और देखने में भी बहुत खूबसूरत लुक आता है, एक स्टाइलिश लुक आपके घर को मिलता है। तो ये था स्पाइडर प्लांट। इसके अलावा सिंगोनियम आप लोग सभी ही पहचानते हैं, बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। ये ड्वार्फ वैरायटी है, छोटी पत्तियों वाली। air purifying plants होते हैं। स्पाइडर प्लांट भी बहुत अच्छे air purifying plants होते हैं। तो अगर आप स्पाइडर प्लांट के आ, अगर कोई अच्छा सा air purifying plants ढूंढ रहे हैं तो स्पाइडर प्लांट लगाएं और सिंगोनियम ज़रूर लगाएं क्योंकि ये भी बहुत अच्छे air purifying plants होते हैं। इसको आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। और एक एरियल रूट plants होते हैं जिसमें जगह जगह से जड़ें निकलती है, तो इस प्लांट को ग्रो करना बहुत आसान हो जाता है। पानी में काट के इसकी कटिंग को डाल दें, जहाँ से इसकी जड़ें निकल आती है उसके नीचे से फ्रेंड्स काट दें और उसको पानी में डाल दें तो उसकी जड़ें कुछ ही दिनों में बहुत अच्छे तरीके से डेवलप हो जाती हैं। और फिर उसको निकाल के किसी प्लांटर पॉट में लगाएं तो बहुत जल्दी नया प्लांट तैयार हो जाएगा आपका। और इस तरह से आप इंडोर भी रख सकते हैं किसी खूबसूरत से प्लांटर पॉट में लगाकर, तो बहुत सुंदर लगता है। तो यही था आज का हमारा plant video friends. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.